हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल पढ़ाई वाला में। तो बच्चों, हमने सीबीएसई class 10th का how do organism reproduce chapter शुरू किया हुआ है। उसमें हमारा टॉपिक reproduction चल रहा है अभी। अस-, कितने टाइप्स के reproduction होते हैं, असेक्सुअल और सेक्सुअल, पिछली वीडियो में बताया था। असेक्सुअल भी अलग बहुत बहुत टाइप्स के होते हैं बच्चों, एग्जाम में पूछता है। आज हम सबसे पहला जो टाइप है Asexual Reproduction का वो है fission, वो पढ़ेंगे। तो अगर आप नए हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले fission का मतलब समझ लो। fission का मतलब समझ लिया आपने तो fission Asexual Reproduction क्या होती है आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है, आपको सीधा ही आप पेपर में लिख के आ सकते हो। fission का मतलब होता है बच्चों, कोई भी एक चीज़, जब कोई भी एक चीज़ अलग-अलग पार्ट्स में टूटती है, डिवाइड होती है, तो उसको fission कहते हैं। ये याद रखना, कोई भी एक चीज़ अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो गई तो उसको fission कहते हैं। तो fission Asexual Reproduction क्या हुआ, जब कभी कोई एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, मतलब कोई एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, वो डिवाइड होता है और दो या दो से ज़्यादा इंडिविजुअल को बना देता है, तो वो हो गया fission, fission Asexual Reproduction। बस सिंपल, एक ऑर्गेनिज्म डिवाइड हुआ, एक से ज़्यादा इंडिविजुअल को बना दिया, तो वो fission Asexual Reproduction हो गया, सिंपल। ठीक है, ये fission जो Asexual Reproduction होती है दो तरीके की होती है, बाइनरी fission और मल्टीपल fission। आपके सामने है, पढ़ भी सकते हो, सिंपल बताता हूँ। बाइनरी fission में क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म डिवाइड हुआ और दो में बट गया, इसको बोलते हैं बाइनरी fission। ठीक है, अगर कोई ऑर्गेनिज्म एक से डिवाइड होके दो, एक तो है ही वो, जब वो टूटा और दो से ज़्यादा में डिवाइड हो गया तो उसको मल्टीपल fission बोलते हैं। आपको पहले लिखा हुआ पढ़ा देता हूँ। इस मेथड में क्या होता है, बाइनरी fission में एक ऑर्गेनिज्म डिवाइड होता है और दो इंडिविजुअल्स को बना देता है। ठीक है, सबसे पहले इसमें होता क्या है, न्यूक्लियस डिवाइड होकर दो न्यूक्लियाई बना देता है, उसके बाद जो साइटोप्लाज्म होता है वो डिवाइड होकर दो डॉटर सेल्स को बना देता है, जैसे अमोइबा और पैरामीशियम। मल्टीपल fission में भी इसने सेम चीज़ लिखी है जो मैंने आपको बताई। इस मेथड में क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म टूट के बहुत सारे डॉटर सेल्स बना देता है। बाइनरी fission में क्या है, एक से टूट के दो ही बनते हैं। मल्टीपल fission में क्या होता है, एक से टूट के दो से ज़्यादा जितने मर्जी कितने भी बन सकते हैं। तो ये था आपका मल्टीपल fission। I hope बिल्कुल लेमन लैंग्वेज में मैंने आपको बताया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.